नमस्कार उस्तो मेरा नामे चंद्रगानत और आज हम बात करेंगे टायर्स के ऊपर बनी हुई मार्किंग्स के बारे में दोस्तो टायर्स के ऊपर बहुत सारी चीजे होती है जैसे कि यह लिखा हुआ है यह लिखा हुआ है तो इसी बहुत सारी चीजे होती है जो हमें साथ इ मतलब्स यह जो तस दत्हाइन है चिए जो तुट्रुब फई जो यह मतलब ढहा है उसके बाद मैं यह जो यह 50 है आपकी टायर की हैट मतलब आपकी जो एड़ी है एड मूतकी होती है जो हाीट है तो इlor тобि अहीजियुट अब कियो हाई टायर की यह होती है यहां से बता है अम हमें अब यह 50 मतलब 50 mm नहीं यह 50 मतलब आपकी जो वட्स है उसका परसेंटेज है मतलब एक्सपेक्ट ट्रेशो मान सकते हैं आपका जो 205 है उसका 50 परसंट आप मोटा मोटे तौर पर लगा लीजिए तो आपके अगर यह विट जो इसकी 200 पास दे रखी है तो इसका 50 परसंट मतलब आपका 102.5 mm की जो यह है 102.5 mm की आपकी हाइट है उसके बाद बात करते हैं इसकी अब यह जो आर 17 लिखा हुआ है इसका मतलब यह कि आपका एक्चॉल में वील जो है वो किस वील के उपर मतलब किस एलॉय के उपर कितनी साइज के उपर फिट होने के लिए बना हुआ है तो आर 17 का मतलब यह कि रेडियस 17 तो एक्चॉल में यह टायर का नहीं एक्चॉल मे में जनरले आप देखे हैं कि प्रोफाइल थोड़ी सी पतली आती है बजाए हमारे स्टील रिम के और उसमें थोड़ी सी विथ कम आती है लेकिन प्रोफाइल बड़ी आती है तो मैं आपको एक्जामपल के तौर पर बताता हूं जैसे कि यह आप देख रहे हैं यह 205 mm की लेकिन आपको इसमें क्योंकि वील साइज चोटा कर दिया गया है मतलब आर 16 कर दिया गया है तो इसकी जो प्रोफाइल है वह लगबग एक इंच से बढ़ गई है लगबग 65% हो गई जहां पर उसमें 50% था तो यह एक मेजर डिफरेंस होता है ऐलोई वील्स के टायर्स में और नॉण ऐलोई वील्स के टायर्स में क्योंकि नॉण ऐलोई वील्स के टायर्स में प्रोफाइल थोड़ी सी बढ़ जाती है अब यहां पर आप जो देख रहे हैं यह है अक्चल मैं लोड इंडेक्स और स्पीड इंडेक्स मतलब इस से अपको पता चले गा कि आपका बन यह कितना लोड ले सकता है और सिंबॉल से आपको बता जालेगा कि आपका टायर जो है कितनी मैग्जम स्पीड तक जा सकता है सबसे पहले इसकी बात करते है 93 तो इसको हम डिकोड कैसे करेंगे एक टेबल है जो मैं आपको डिस्पले करा देता हूं इसमें आप ध्यान से इसमें करेंगे तो माइल पर आर में देखेंगे तो लगभग 210 किलोमेटर पर आर की स्पीड आप इस वाले टायर से अचीव कर सकते हैं और इससे कोई भी दिक्कत नहीं आएगी उसके बात करते हैं कि बाकिवा सारी मार्किंग्स क्या होती है तो यहां पर लिखा हुआ है ब्राइंड के लावा कुछ चीज ऐसी भी होती है जैसे कि उनके खुद के मॉडल्स भी होते हैं मॉडल्स के बाद में उनके खुद की ऐसी चीज होती है जो थोड़ा सा फैंसी दिखाने के लिए भी दी जाता गाड़ी के टायर में देखेंगे तो आप यहां से डिकोट न यहां पर आपको इस तरीके से यह चीज लिखी होती है इसमें का मैनुफेक्ट्रिंग लिखा होता है कि आपका मैनुफेक्ट्रिंग किस कंट्री से है उसके बाद में देखेंगे तो आपको अगर मैनुफेक्ट्रिंग डेट पता गनने है तो डेट पता गनने के लिए इसको आपको अगर डिकोट करना चाहें तो इसका सीधा सीधा आपको ध्यान देना है इन आखरी वर्ड्स पर इसमें आप देखेंगे 13 और 18 तो इसका सीधा सीधा मतलब यह है कि 13th week of 2018 मतलब आपके मार्च के 1st week में 2018 में यह टायर बिल्ड वा था मतलब इस टायर के मैनुफे की आपका टायर जो है वह किस सईध का है क्या आपकी टायर की स्पीड डेतेर और बागी चीजों के बारे में पता लगा सकते हैं तो दोस्तों बस यह एस वीडियो में अगर वीडियो पसंद आ इतो लाइक कर दिए सब्स्राइब कर दिए चैनल को तो मैं रोज ऐसी ही इन् वीडियोज लेके आते हैं